स्टूडेंट्स कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप लोग अच्छे होंगे। आज आपकी worksheet नंबर थर्टीन आई है, इसे अच्छे से लेबल कर लीजिए, डेट डाल दीजिए, क्लास, सब्जेक्ट, अपना नाम, अपने टीचर का नाम लिख लीजिए। चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। प्यारे बच्चों, दादी माँ पाठ के अंतिम भाग में हम लोग पढ़ते हैं, तो यह लास्ट चरण है इसका। लिखा है, धुंधली छाया विलीन हो गई, मैंने देखा दिन काफ़ी चढ़ आया है। पास के लंबे खजूर के पेड़ से उड़कर एक कौवा अपने घिनौनी काले पंख पंखे फैलाकर मेरी खिड़की पर बैठ गया। हाथ में अजीब हाथ में अब भी कैशन भैया का पत्र काँप रहा है। काली चींटियों सी कतारें धूम धुंधली हो रही हैं, है ना। आगे क्या लिखता है, ये धुंधली होना चाहिए। खैर चलिए, आँखों में आँखों पर विश्वास नहीं होता, मन बार बार अपने से ही पूछ बैठता है, हाँ क्या सचमुच दादी नहीं रही, है ना। तो ये अनुभव मैंने भी तभी किया था भाई, मैं उस मतलब हमारी दादी की जब डेथ हुई है तो मतलब उस ज़माने में, खैर मैं में हमारी दादी की डेथ तो भी 2020 में हुई है, तो सेम यही अनुभव था कि मतलब मैं भी अपने आप से ये बात पूछ रही थी कि क्या सचमुच हमारी दादी नहीं रही, है ना। अब क्या था, मेरे पास तो कॉल आई थी कि दादी नहीं रही। अब क्या है, यहाँ पे उस ज़माने में कॉल का सिस्टम तो होता नहीं था, तो लेखक के पास क्या है, एक ख़त आया, पत्र आया जिसमें लिखा कि दादी नहीं रही, है ना। तो वही वो चीज़ सोच रहा था, सेम यही सिचुएशन, यही चीज़, यही कहते हैं ना घटनाक्रम मेरे साथ हुआ था जब मैंने भी अपनी दादी की डेथ की न्यूज़ सुनी थी कि भाई वो अब नहीं रही हैं और इस तरह से वो इस दुनिया से जा चुकी हैं हम सबको छोड़ के, है ना। तो ऐसा होता है जब अगर कभी अल्लाह ना करे आप लोगों के साथ ऐसा हो, लेकिन जब आप लोग भी बड़े होंगे ना तो इस चीज़ का रियलाइज़ आप लोग ख़ुद करेंगे, ठीक है। चलिए तो आगे बढ़ते हैं आज हम लोग। तो अभी आपका यहाँ क्वेश्चन लिखा है, दिन काफ़ी चढ़ गया था, पाठ में दिन चढ़ने से क्या तात्पर्य है, ठीक है। तो चलिए इसका आंसर देखते हैं। लिख सकते हैं कि यानी बात करते हुए काफ़ी समय गुजर गया था और दोपहर हो चुकी थी। कर लेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब देखिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन लिखा है, धुंधली विशेषण शब्द जोड़कर चार नए युग्म बनाइए। ये नए शब्द आपको बनाने हैं, जैसे कि ये धुंधली छाया, है ना, चार आपको बनाने हैं। तो चलिए देखते हैं इसका आंसर। तो देखिए धुंधली आंखें होती हैं, धुंधली तस्वीर होती है, धुंधली यादें होती हैं, धुंधली बातें होती हैं, है ना। तो आप बना सकते हैं वो चीज़ जो आधी रह जाए या वो चीज़ जिसकी सिर्फ हमारे जहन में परछाई बचे, है ना, पूरी तरह से वो चीज़ ना बचे, तो उसको हम लोग क्या कहते हैं, ये चीज़ धुंधली रह गई, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं।
अब यहाँ देखिए लिखा है, दादी माँ अब नहीं रही। इस बात से आप क्या समझते हैं? यानी इसका क्या अर्थ है अब नहीं रही? तो आप लिखेंगे कि दादी माँ अब नहीं रही का अर्थ है कि दादी माँ की मृत्यु हो गई है। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ अगला क्वेश्चन आपको लिखा है, दादी माँ की मृत्यु का समाचार लेखक को किससे प्राप्त हुआ? तो इसका आंसर देखते हैं। तो अभी ऊपर आया था ना कि जब लेखक को शाह किशन भैया का समाचार पत्र मिला जिसमें उसमें पता था, लिखा था कि दादी माँ अब नहीं रही, तो किसके ज़रिए पता चला? किशन भैया के ज़रिए। ठीक है, चलिए अगला क्वेश्चन पढ़ते हैं। अब यहाँ देखिए अगला क्वेश्चन आपको दिया है, जिस तरह से चींटियाँ एक कतार में चलती हैं, आपने और किसी किसी कतार में चलते हुए देखा है। देखिए कतार में जिस तरह से चींटियाँ चलती हैं उस तरह से सिर्फ और सिर्फ चींटे ही कतार में चल सकते हैं, अदरवाइज़ सारी चीज़ें ग्रुप बना के चलती हैं। या फिर कहीं कोई ऐसी जगह हो जो पतला सा रास्ता हो तो वहाँ पे बकरियाँ, भेड़ें जो ये होती हैं ये थोड़ा सा कतार में चलती हैं, अदरवाइज़ सब लोग ग्रुप बना के चलते हैं। ठीक है, चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए यहाँ से लिख सकते हैं बकरी, चींटी, बत्तख, ये आपकी जो है कतार में लाइन से चलती हैं। अब यह लास्ट क्वेश्चन बचा है, कौवा खिड़की पर आकर बैठ गया, पाठ में लेखक इस बात को ले, इस बात से क्या कहना चाह रहा है। ठीक है, चलिए इसका आंसर देखते हैं। तो देखिए अगर मैं आपको बात करूँ एक एक्सप्लेनेशन के तौर पर, तो देखिए कौवे का आना एक मिथ है पुराने ज़माने की, बल्कि कि जब कौवा आता है और वो किसी घर की छत पे बैठता है तो इसका मतलब ये है कि वो किसी प्रकार का कोई संदेश लेके आया है, ये एक मिथ है। और कहते हैं जिसके घर पे आके कौवा बैठ के काँव काँव करने लगे, समझ जाइए उस घर में कोई गेस्ट आने वाले हैं, है ना। ये सब मिथ है, मैं आपको ये नहीं कह रही आप इस पर विश्वास करें या मैं खुद इस पर विश्वास करती हूँ, ऐसा कुछ नहीं है, ये सिर्फ एक मिथ है। ठीक है, तो उसके अकॉर्डिंग हम यहाँ पे आंसर दे सकते हैं कि कौवे की खिड़की पर आकर बैठ जाने का अर्थ ये भी है कि भाई वो उदास भी है, और दूसरा ये कि वो संदेश लेकर आया है, यानी वो दादी माँ की जो डेड बॉडी है उसको अपनी आंखों से देख कर आया है और लेखक को बता रहा है। समझ रहे हैं आप लोग? तो इसे कर सकते हैं। इस तरह से वीडियो आपकी कंप्लीट होती है। आज की worksheet को हम यही खत्म करते हैं। अच्छी वीडियो में बस इतना ही। अगर आपका वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ इसे लाइक और शेयर करें। अगर अभी तक आपने हमारे Channel को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ हमारे Channel को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.